हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रिया जैन और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ एम विद Rakesh चैनल में। आज का वीडियो लोअर पीसीएस यूपीएसएससी महत्वपूर्ण प्रश्न सीरीज का सेकंड पार्ट है, जो कि वन्य जीव अभ्यारण्य पर बेस्ड है। फ्रेंड्स, मैं आशा करूँगी कि आप इस वीडियो को बहुत अच्छे से समझेंगे और देखेंगे, क्योंकि यहाँ से आने वाली परीक्षाओं में कुछ क्वेश्चंस मिलने कंफर्म है। हंड्रेड परसेंट यहाँ से इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा, तो आई होप आप इस वीडियो को अच्छे से पढ़ेंगे। शुरू करते हैं आज का वीडियो। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीवन के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र है। मतलब जो आपका लीगली अगर हम बात करें, लीगली जो रिजर्व्ड एरिया है नेच, नेचुरल एनवायरनमेंट के अंदर वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो वो कौन सा है? तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन है मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। Biosphere reserve, wild life sanctuary और ऑप्शन डी नेशनल पार्क। देखिए ये सभी इन्हीं का काम क्या है, आरक्षित क्षेत्र ही हैं ये सारे, लेकिन इन सब में थोड़ी थोड़ी डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? सबसे पहले बात कर लेती हूँ मैं नेशनल पार्क की। तो नेशनल पार्क में किसी भी तरह की ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं है। ये एक ऐसा रिजर्व्ड एरिया है जहाँ पर किसी भी तरह की ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं है। जबकि अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को हम इससे कंपेयर करें तो यहाँ पर कुछ हद तक लिमिटेशंस हैं, और अगर बायोस्फीयर रिजर्व की बात करें तो यहाँ पर गवर्नमेंट ऑर्डर्स के साथ कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी हो जाती हैं, लेकिन वन्य जीवन के आ, कोस्ट पर नहीं, मतलब वहाँ पर वाइल्ड लाइफ को आप हर्ट नहीं कर सकते। ठीक है, अभी बात करते हैं सामाजिक वन की। तो सामाजिक वन यानी सोशल फॉरेस्ट्री। सोशल फॉरेस्ट्री में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है वो पूरी तरीके से इस एरिया को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन यहाँ पर कुछ काम होते रहते हैं जो कि एनवायरनमेंट, सोशल और रूरल डेवलपमेंट को ध्यान में रखकर होते हैं, जैसे कि डिग्रेडेड लैंड को अपग्रेड करना या फिर अफॉरेस्टेशन प्रोसेस को बढ़ावा देना। तो इन सभी टर्म्स के बाद आई होप आपको ये सारी टर्म्स क्लियर हो गई होंगी एक्सप्लेनेशन के बाद। अभी क्वेश्चन के आंसर पे आ जाता है। तो हमारे प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीवन के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र है बायोस्फीयर रिजर्व। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। देखिए यहाँ पर कुछ सेंचुरीज दी हुई हैं और आपको उन्हें मैच करना है। दूसरी तरफ स्टेट्स के साथ आपको इन्हें मैच करना है। तो देखिए गिर वन, गिर वन किसके साथ, आपको मेरे ख्याल से इजीली पता होगा, ये तो सभी को मालूम है। गिर फॉरेस्ट जो है वो कहाँ पाए जाते हैं, गुजरात में, है ना। गिर फॉरेस्ट कहाँ सिचुएटेड है, गुजरात में। तो देखो अगर आपको ये क्लियर है कि गिर फॉरेस्ट गुजरात में है तो आपको आंसर बहुत आसानी से पता चल जाएगा। ए के ए ऑप्शन के साथ आपको फोर्थ कॉलम मैच करना है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही आंसर हो गया, यहीं से आपको पता चल गया। देखिए एग्जाम्स के लिए सबको सब कुछ याद करने की ज़रूरत होती है, लेकिन फैक्ट ये है कि सबको सब कुछ याद नहीं हो सकता। तो इट्स बेटर कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ते रहिए और फिर एग्ज़ाम्स टाइम्स में अगर आपको एग्ज़ाम में अगर आपको एक भी क्वेश्चन इस तरीके से मैच करता हुआ मिल गया तो वहीं पे आपका काम बन जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपने देखा कि आपको सिर्फ ये पता था गिर फॉरेस्ट गुजरात से है, तो आपका ऑप्शन बी सही हो गया। आगे बात कर लेते हैं भरतपुर सेंचुरी की। तो भरतपुर सेंचुरी यहाँ पर क्लियर अब हमें राजस्थान का पता चल गया है। बांधवगढ़, बांधवगढ़ जो है वो एमपी में है और काजीरंगा सेंचुरी असम में है। अब इसी के साथ मैं ये भी बता देती हूँ पर्टिकुलर कौन सी स्पीसीज के लिए फेमस है। तो गिर फॉरेस्ट आपको शायद पता हो एशियाटिक लॉयन के लिए। भरतपुर सेंचुरी की अगर हम बात करें तो जो राजस्थान में भरतपुर सेंचुरी है ये एवीफोना बर्ड्स के लिए फेमस है। बेसिकली विंटर सीजन में avifauna birds thousands of numbering में यहाँ पर होस्ट की तरह वर्क करती हैं, मतलब आती हैं, उसी के लिए फेमस है। बांधवगढ़ की बात करें तो एमपी का बांधवगढ़ वाइट टाइगर के लिए फेमस है। इसके अलावा एक बड़े लेवल पर एक बड़ी पॉपुलेशन में यहाँ पर लेपर्ड्स की ब्रीडिंग होती है और एक पर्टिकुलर स्पीसीज भी मिलती है यहाँ पर डियर की। काजीरंगा सेंचुरी की बात करें तो असम में वन हॉर्न राइनो के लिए काजीरंगा सेंचुरी फेमस है। तो इसका सही ऑप्शन आंसर बी हो गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में स्थित है। अगर आपको नहीं मालूम तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि राजा जी अगर हम बात करें तो उत्तराखंड में है और option B Indravati is the right correct answer. Indravati राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में है, जबकि बांधवगढ़ अभी हमने ऊपर ही बात की थी एमपी में है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित किया है? तो देखिए मूंगे की चट्टान होती है कोरल रीफ्स, तो कोरल रीफ्स को प्रोटेक्ट करने के लिए भारत सरकार ने किसे समुद्री पार्क घोषित किया है? Your answer is option number D, Kutch की खाड़ी। हाँ जी, गल्फ ऑफ कच्छ ही इसका आंसर है। गल्फ ऑफ कच्छ को मूंगे की चट्टान यानी कोरल रीफ के लिए भारत सरकार ने समुद्री पार्क घोषित कर दिया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। अभी देखिए सूची एक में फिर से आपके सामने NATIONAL PARKS हैं और आपको सूची दो और अब की बार डिस्ट्रिक्ट से आपको इनको जोड़ना है। तो पहले मैं बता देती हूँ यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स कहाँ कहाँ कौन सी स्टेट में पड़ते हैं। तो शिवपुरी, मंडला और शहडोल ये तीनों ही एमपी में पड़ते हैं। जबकि बीजापुर की बात करें तो बीजापुर छत्तीसगढ़ में डिस्ट्रिक्ट है। अब आ जाते हैं अपनी पहली सूची पर ही। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान एमपी में है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ये भी एमपी में है, माधव राष्ट्रीय उद्यान ये भी एमपी में है और इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान अभी अभी आपने ऊपर पढ़ा था छत्तीसगढ़ में है। तो देखिए ये सब चीज़ें मैं क्यों बता रही हूँ ताकि आप खुद से अब इसे मैच कर सकें। देखिए इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ अभी हमने ऊपर ही पढ़ा था और अभी सूची दो में मैंने आपको बताया कि बीजापुर छत्तीसगढ़ में पड़ता है। तो सीधे सीधे डी का आपका आंसर हो गया थर्ड। अब डी के साथ थर्ड अगर हम ऑप्शन देखें तो यहाँ तो ए और बी दोनों में ही डी के साथ थर्ड जुड़ा हुआ है। तो देख लेते हैं आगे की और कौन सा आपको मैच करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मैं आपको सीधे आंसर ही बता देती हूँ, इसका आंसर है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में अगर आप देखें तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ? एमपी में। कौन से ज़िले में पड़ता है? मंडला में। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान एमपी कौन से ज़िले में है? शहडोल। माधव राष्ट्रीय उद्यान एमपी जिला शिवपुरी। इंदिरा इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान जिला Bijapur Chhattisgarh. So answer is A. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़, क्वेश्चन नंबर सिक्स। भारत में निम्नलिखित पार्कों को उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर क्रमबद्ध कीजिए। देखिए अभी ऊपर ही हमने इनमें से कुछ नेशनल पार्क डिस्कस कर लिए हैं, तो मेरे ख्याल से लगाने में आसानी रहेगी। उत्तर से दक्षिण दिशा में एक बार मैं स्टेट बता देती हूँ, फिर हम उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर चलते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। ऑप्शन फर्स्ट थे इंद्रावती नेशनल पार्क, अभी ऊपर देखा हमने छत्तीसगढ़। नागरहोल नेशनल पार्क ये आपका पड़ता है कर्नाटका में। Corbett national park that is Jim Corbett, ये उत्तराखंड में है। और माधव नेशनल पार्क ये आपका पड़ता है एमपी में। तो अभी देखिए इंद्रावती, नागरहोल, नागरहोल, कॉर्बेट और माधव, अब हमें लगाना है इनको उत्तर से दक्षिण दिशा स्टेट वाइज। तो सबसे ऊपर पड़ता है उत्तराखंड, उत्तराखंड मतलब जिम कॉर्बेट यानी ऑप्शन नंबर थ्री। तो सी ऑप्शन आपका आंसर हो गया क्योंकि सबसे ऊपर इसमें थर्ड ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो Corbett national park, Corbett national park के बाद माधव यानी MP, then Indravati that is Chhattisgarh और लास्ट में नागरहोल that is Karnataka. चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। अगेन आपके पास सूची एक में पार्क और वन्य जीव अभ्यारण्य दिए हुए हैं और सूची दो में राज्य हैं। शुरुआत करते हैं डचीगम वन्य जीव अभ्यारण्य से और मैं साथ साथ ही इनके राज्य आपको बताती चलूंगी। डाचीगम वन्य जीव अभ्यारण्य बहुत ही फेमस अभ्यारण्य है, कहाँ का? जम्मू और कश्मीर का। तो ए के साथ फोर्थ आपका मैच करें तो ऑप्शन ए सीधे सीधे आंसर निकल आया है आपका। आगे आप देख सकते हैं केवलादेव राजस्थान, नेक्स्ट कान्हा राष्ट्रीय park, Kanha is in MP and Periyar वन्य जीव अभ्यारण्य ये केरला में। तो यहाँ आपका मैच हो गया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है? इसका सीधे आंसर बताने जा रही हूँ मैं, ऑप्शन ए बनरघाटा। बनरघाटा जैविक उद्यान बेंगलुरु कर्नाटका में स्थित है, जो कि भारत का प्रथम तितली उद्यान है।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किसका सही मेल बाघ कहीं किसका सही मेल बाघ आरक्षित क्षेत्र परियोजना के साथ नहीं बैठता? देखिए मतलब क्वेश्चन में क्या पूछा गया, क्वेश्चन में पूछा गया है कि यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो सब बाल आरक्षित क्षेत्र परियोजना से संबंधित हैं, कोई एक है जो गलत है, तो आपको गलत वाला बताना है। डिस्कस कर लेते हैं ऊपर से ही। सबसे पहले सरिस्का अलवर यानी कि राजस्थान में सरिस्का जो है आपकी बाघ आरक्षित क्षेत्र परियोजना है, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं ऑप्शन बी वाल्मीकि परियोजना, वाल्मीकि आरक्षित क्षेत्र परियोजना कहाँ पर है? ये पड़ती है बिहार में, जबकि हजारीबाग कहाँ है? हजारीबाग है झारखंड में। तो यहाँ पर ये हमारा ऑप्शन बी ही आंसर आ गया है, ये गलत है। क्यों गलत है? वाल्मीकि जो है वो आरक्षित क्षेत्र परियोजना जरूर है, ये टाइगर रिजर्व एरिया जरूर है, लेकिन ये कहाँ है? बिहार में, जबकि हजारीबाग ऑलमोस्ट झारखंड में पड़ता है। पेंच की बात करें तो पेंच आपका नागपुर यानी कि पेंच आपका पड़ता है महाराष्ट्र में। नागार्जुन सागर की बात करें श्रीशैलम यानी कि आंध्र प्रदेश में, ये बिल्कुल सही है। यहाँ पे आगे चलते हैं, एक मिनट नागार्जुन सागर के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगी कि ये यहाँ पर कृष्णा नदी के पांच रिजर्व्ड एरिया, मतलब पांच स्टेट, सॉरी स्टेट कह रही हूँ, पांच डिस्ट्रिक्ट एरिया के जोन में फैला हुआ है <clears throat> और क्योंकि कृष्णा नदी के पास ये है इसीलिए इसका नागार्जुन डैम से रिलेटेड ही नाम रखा है, नागार्जुन सागर, आंध्र प्रदेश में। ठीक है, आगे चलते हैं। किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? वैली ऑफ फ्लावर्स बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में क्वेश्चन कि वैली ऑफ फ्लावर्स जो है वो कौन से राज्य में स्थित है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए उत्तराखंड। उत्तराखंड में नॉर्थ चमोली में आपको वैली ऑफ फ्लावर्स मिलेगी और वैली ऑफ फ्लावर्स जो नेशनल पार्क है एक्चुअल में endemic species of flora and fauna के रिजर्व के लिए इसको घोषित किया गया है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है। एक प्राकृतिक आवास है कौन से राज्य में? सबसे पहले तो ये बताइए, राजाजी राष्ट्रीय पार्क है आपका उत्तराखंड में, और ये किस लिए फेमस है? ये फेमस है किसके लिए? एशियाई हाथी के लिए। एशियाई हाथी के प्राकृतिक आवास के लिए राजाजी राष्ट्रीय पार्क है, जबकि यहाँ पर टाइगर रिजर्व के नाम पर भी इसको मेंटेन किया हुआ है। ठीक है, यानी टाइगर्स भी यहाँ पर रिजर्व्ड हैं। आगे चलते हैं next question, question number twelve, Jim Corbett राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? देखिए जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में पहले कुछ बातें बता देना चाहती हूँ। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान ही है। 1936 में भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान हैली नेशनल पार्क बना था, लेकिन बाद में इसका नाम बदलकर जिम ने, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क रख दिया गया। तो फिलहाल ये उत्तराखंड में है, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन डी आंसर हो गया, इनमें से कोई नहीं। शुरुआत में उत्तर प्रदेश का ही भाग था, लेकिन अब ये उत्तराखंड में है, तो यहाँ पर आंसर हो गया ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि ये उत्तराखंड में है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो सूची एक में आपको अगेन NATIONAL PARKS दिए हुए हैं और सूची दो में आपको स्टेट्स प्रोवाइड की हैं, तो आपको मिलाना है। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं बांदीपुर से। तो बांदीपुर कहाँ पे, किस जगह से है? Bandipur is belongs to Karnataka. देख लेते हैं ए के साथ फोर्थ ऑप्शन कहीं पे मैच कर रहा है क्या? तो ए के साथ फोर्थ ऑप्शन, सॉरी ए के साथ थर्ड ऑप्शन मैच कर रहा है क्या? ए के साथ थर्ड ऑप्शन कर्नाटका में, यानी कि ए हमारा सही आंसर आ गया है, ए ऑप्शन बांदीपुर कर्नाटका। दुधवा की बात कर रहे हैं तो दुधवा उत्तर प्रदेश का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है और वर्ल्ड में लगभग बारह सिंगा की अगर हम बात करते हैं तो वर्ल्ड में लगभग आधे बारह सिंगा आपको यूपी के दुधवा नेशनल पार्क में मिल जाएँगे, जो कि इंडो नेपाल बॉर्डर में लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट पर पड़ता है। अगला है सिमलीपाल, सिमलीपाल उड़ीसा, और सरिस्का भी हमने पहले भी डिस्कस किया था सरिस्का, तो सरिस्का कहाँ है? राजस्थान में। तो ऑप्शन आपका जो है वो ए सही आंसर हो गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14, भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य यानी टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो सबसे बड़े की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर सी हो गया है इसका सही आंसर, नागार्जुन सागर। अभी अभी पीछे ही हमने डिस्कस किया है कि आंध्र प्रदेश में नागार्जुन सागर टाइगर रिजर्व जो है वो पड़ता है और ये भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। ठीक है, अगर देखिए कुछ बच्चों को जिम कॉर्बेट में अगर डाउट हो रहा है तो जिम कॉर्बेट के बारे में मैं बता देना चाहती हूँ। जिम कॉर्बेट जो है वो सबसे पहला है, ओल्डेस्ट वन, ठीक है ना, oldest one national park Jim Corbett, जबकि सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व जो है वो नागार्जुन है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? तो मैं इसका सीधा आंसर ही बताना चाहूंगी। महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान है पोर्ट ब्लेयर में स्थित, और पोर्ट ब्लेयर क्या है? अंडमान निकोबार आइलैंड की कैपिटल है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है, तो नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहाँ पर स्थित है? आपके सामने जो ऑप्शंस हैं मैं बताना चाहूंगी कि ये सभी ऑप्शंस डिस्ट्रिक्ट हैं कहाँ के? राजस्थान राज्य के। तो राजस्थान में अगर हम बात कर रहे हैं नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है तो कहाँ है ये? जैसलमेर में है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ कहाँ पर स्थित है? तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी एग्जाम्स में आ चुका है। केबुल लामजाओ विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है और बहुत फेमस इसीलिए है क्योंकि ये तैरता हुआ है और कौन सी झील पर बना है? लोकटक झील पर बना है। तो ये कहाँ है? ये है आपका मणिपुर में। देखिए सभी चीजें रटना नहीं पॉसिबल है, इसीलिए मैं थोड़ा एक्सप्लेन भी करती चल रही हूँ ताकि आपको समझ आ सके, आप उन्हें रिलेट कर सकें।
साथ में मैं एक और आपको सजेशन देना चाहूँगी, आप चीज़ों को एसोसिएट करना सीखिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं अभी यहाँ पर एक ये क्वेश्चन एसोसिएट कर देती हूँ, उसके बाद आप खुद अपने तरीके से इसका एसोसिएट कीजिएगा क्वेश्चंस को। जैसे कि अगर आपको देखना हो कि केबुल लामजाओ जो है वो विश्व का एकमात्र तैरता हुआ, तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे विजिटर्स बहुत आएंगे, बहुत ज़्यादा देखने के लिए लोग आएंगे। तो जब आप उसे देखने जाओगे या बहुत सारे लोग देखने जाएंगे तो जाने के लिए आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा ना, मनी खर्च करना पड़ेगा। तो मनी खर्च करके केबुल लामजाओ देखने जाओ, कहाँ पड़ता है? मणिपुर में। इस तरीके से आप चीज़ों को रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य है, यह भारत के किस प्रदेश में है तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो किसके लिए प्रसिद्ध है रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य? नाम से पता चल रहा है राजस्थान में है, लेकिन किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, राजस्थान में बाघ और शेर के लिए रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य जो है आपका फेमस है। मैं और ऑप्शंस के बारे में भी बता देती हूँ, जैसे कि राजस्थान में काला हिरन के लिए कौन सा अभ्यारण्य फेमस है? तो तलचप्पर सेंचुरी जो है वो राजस्थान में काला हिरन के लिए फेमस है। ऑप्शन ए गुजरात बब्बर शेर की बात करें तो सबको पता है गिर फॉरेस्ट। आगे नीचे गुजरात जंगली गधा रह गया है, तो कच्छ के रन में आपके गुजरात में जंगली गधे पाए जाते हैं और ये भी आपका एक नेशनल पार्क है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 में, बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बुक्सा बाघ परियोजना नाम से पता चल रहा है कि एक बाघ परियोजना है, तो बाघ परि तो सीधे आंसर पे चलते हैं। यहाँ पर इसका आंसर है ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। बुक्सा बाघ परियोजना भारत में पश्चिम बंगाल में स्थित है। आगे चलते हैं लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया था? ये किया गया था, ये क्या गया था लिख दिया है यहाँ पे गलती से, सॉरी। प्रोजेक्ट टाइगर, देखिए सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी, पिछले अगर आप 2-3 साल के पेपर उठाकर देखेंगे तो आपको एक क्वेश्चन बहुत ही कॉमन मिल जाएगा। प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष आरंभ किया गया था, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बार बार पूछा जा रहा है। 1973 से 74 के बीच में परियोजना आरंभ की गई थी। अगर पर्टिकुलर एक ईयर पूछा जाता है तो 1973 आप इसमें आंसर देंगे। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 आरंभ किया गया। I hope आज की वीडियो आपको क्लियर हुई होगी। अगर किसी ऑप्शन के क्वेश्चन के आंसर में कोई प्रॉब्लम है तो वीडियो के लास्ट में आपको सभी ऑप्शंस के आंसर गिवन है, आप यहाँ से अपने आप को क्लियर कर सकते हैं। अ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, लाइक दीजिएगा। Thank you for the video. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks to all.